क्या क्या आप करेंगे तो आप भी ये Lippan Art कर पाएंगे। क्या मिक्स करना है वो मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। अगर इतना चलिए आज सब हम घर पे ट्राई करते हैं किस चीज़ की, इस तरह की खूबसूरत pen stand कहें या Pen holder कहें या हम उसमें ब्रश वगैरह जो भी रख सकें, या हम ऑफिस में हो तो उसका सामान खूबसूरत अंदाज में रखा हुआ सामने मज़ा दे, इसके लिए Lippan Art करें इसके ऊपर। असल में ये है क्या, ये एक है piggy bank जिसको हमने तोड़ दिया था और उसमें से पैसे निकालने थे। उसके बाद हमें आइडिया है कि क्यों ना हम ऐसा करें कि इसको हम डेकोरेशन कर दें Lippan Art से, और वो भी आप कर सकें इस तरह से। और मैं आपको इसके लिए मटेरियल भी सजेस्ट करूंगा क्या क्या आप करेंगे तो आप भी ये Lippan Art कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसको कि हमने इसका डेकोरेशन कैसे किया। उससे पहले welcome दोस्तों, मैं हूं Majikhan Mutva, master artist of natural mud art, specialist of Mutva mud art. अब इसके लिए आपको चाहिए क्या, चलिए इस लिस्ट को पढ़ लेते हैं पहले। आप एक काम करें, हमारे जैसी Clay आपके पास है ही नहीं तो आप चॉक पाउडर ले सकते हैं। चॉक पाउडर है, या अगर कोई कौन से करता है तो मार्बल पाउडर भी चल जाता है, तो वो ले लीजिए, जिसे डोलामाइट पाउडर भी कहते हैं। वो कहाँ मिलेगा आपको, कलर के पेंट के दुकान पर मिल जाएगा। फेविकॉल ले लीजिए, कोई भी ले लीजिए, SH और मरीन ले तो सबसे अच्छा, नहीं तो MR भी चलेगा। उसके बाद क्या करना है, आपको Mirror लेने होंगे छोटे-छोटे शेप में। अगर आपको मार्केट से मिलते हैं अच्छी बात है, नहीं तो मैं सारी लिंकें आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, सीधी अमेज़न से आप ले पाएंगे। ब्रश की ज़रूरत पड़ेगी, फेविकॉल की ज़रूरत पड़ेगी, और ये लिस्ट आप देख लीजिए, और ये पूरा डिस्क्रिप्शन हम लाइन टू लाइन में आपको दे दूंगा और आप आसानी से बना सकेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले दिखने में कुछ थी इस तरह की, ये हमारे piggy bank टूटने के बाद अब ये बैंक हो गए कुछ अलग तरीके से। इसको हमें बनाना है बहुत ही खूबसूरत अंदाज में। तो काम शुरू करते हैं। छोटा सा ड्रॉ कर दिया हमने, और इस तरह से आपको भी करना है। कुछ राउंड बना लीजिए, बाकी आपको जो मन में आए आगे हम करें उस हिसाब से कुछ आइडिया आप भी लगा लीजिए, जिससे आपको और मज़ा आएगा काम करना कैसे है। तो लाइन को हमने कैसे किया उसको बड़ी बारीकी से देखिए, आपको मज़ा आएगा। और वीडियो में ये ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सा पॉइंट वीडियो का अच्छा लगा और आपको कौन सा पॉइंट मज़ेदार लगा। और इसको इस तरह से हमने इसको एक रस्सी जैसा बना दिया जो दिखने में अट्रैक्टिव लगे, और वो करना बहुत आसान है, कुछ भी कर सकते हैं इससे। ऐसे जैसे कि हम इसे कोई लकड़ी ले लें, बहुत पतली सी छोटी सी लकड़ी ले लें, जैसे हम रेस्टोरेंट में जाने तो खाने के बाद दांत साफ करने के लिए लेते, वो सबसे अच्छी है। ट्राई करिएगा ज़रूर, बहुत अच्छी है। तो इस तरह से आप उसे देख लीजिए, हम जैसे कर रहे हैं, आप कितनी आसानी से उसको एक अच्छा कलर, अच्छा लुक और एक अच्छी डिज़ाइन मिल रही है। तो बहुत कुछ करना नहीं है इसको। Piggy bank को एक Pen holder में कनेक्ट करने के लिए या कन्वर्ट करने के लिए या स्टैंड बनाने के लिए कोई भी बड़ा काम नहीं है, बस आप इजीली कर सकते हैं। इस वीडियो को आप ट्राई करिए, अगर पहले बार में समझ नहीं आ रहा है तो पॉज कर करके देखिए, ऐसे नहीं तो दो दो तीन तीन बार करके देखिए, आपको बहुत इजीली समझ आ जाएगा। अब इसमें आगे के पॉइंट्स हम किस तरह ऐड करें वो हमें आप दिखा देते हैं। हम आपको जैसे कि हमने इसमें क्या किया कि चार या पांच राउंड हम इसे बनाएंगे, तो ये जैसे कि पांच राउंड हमने पूरे बना लिए, जैसे वो मान लेते एक रस्सी बना ली। उसके बाद हमने छोटे छोटे पॉइंट ऐड किए, जैसे ये डॉट डॉट हमने बनाए, तो ये क्या है कि नया डिज़ाइन हो जाएगा, एक अलग लुक आएगा और उसमें आखिर में जो हम ऐड करेंगे वो भी हम आपको दिखाएंगे। अगर दोस्तों आपको अगर वॉल पे ऐड करवाना है या आपको बड़ी फ्रेमें बनवानी है या आपको गिफ्ट के लिए नेम प्लेट बनवाना है और वो आप प्रोफेशनल देना चाहते हैं, मास्टर आर्ट से बना हुआ देना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारे ऊपर नंबर दिए हुए हैं और हमारी वेबसाइट पे आप विजिट कर सकते हैं। वेबसाइट आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगी। तो अब आगे के काम को देखते हैं कि ये काम किस तरह, बहुत आसानी है। आप हाथ में छोटी सी मिट्टी लीजिए, उसे दोनों तरफ से घुमाइए और बीच में कुछ न करें तो ये बहुत इजीली पत्ती बन जाएगी। और फिर इसको जैसे मैं ऐड कर रहा हूँ इस तरह से बाहर बहुत इजी तरीके से आप ऐड कर पाएंगे। तो इस piggy bank को बनाते हैं Pen holder किस तरह से, हम बड़ी बारीकी से देखते जाएं। दोस्तों मज़ेदार तो ये आपको देखने में आया होगा कि मैंने किस तरह से बहुत सारी पत्तियां बनाकर रख दी हैं, लेकिन एक्चुअल में ये बनेगा हमारे एम्ब्रॉयडरी में जो हम बनाते हैं, जिसे हमारे यहाँ से बोलते हैं फारुआ, वो हम बनाने वाले। उसके लिए बहुत सारी पत्तियां हमने पहले से बना दी और अब इसको हम शुरू करते हैं कि हम उसे कैसे बनाते हैं। आप थोड़ा ध्यान से देखिए, आप अगर पहली बार देख रहे हैं तो और ध्यान से देखिए, समझ नहीं आए तो वीडियो को बार बार देखें, आपको बहुत इजीली समझ में आ जाएगा। और आपको मैं Clay की ट्रिक बताऊंगा कि आप कैसे आप करेंगे तब ये आप आसानी से करेंगे, या आपकी Clay ब्रेक नहीं होगी या अच्छी नहीं होगी। तो इसे आगे आप एंड तक देखिए, जो मैं आपको आसानी से बता सकूं। पहले आप इस पे ध्यान दीजिए कैसे कर रहे हैं। अब इसे हम फाइनल में आ चुके हैं। Mirror कैसे लगाते हैं, कुछ हमने लगाए पहले से, वीडियो लंबा ना हो जाए। और उसके बाद हम छोटे-छोटे राउंड शेप के Mirror हैं, ये आप चाहेंगे तो मैं आपको लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप इजीली ख़रीद पाएंगे और वहाँ से आप विजिट करके अमेज़न से ऑनलाइन मंगवा पाएंगे। और आप इसमें यहाँ पर देखिए कुछ शेप अगर नहीं मिल रहे हैं तो वहाँ पे आप अलग-अलग तरह के लगा सकते हैं, आपको जो पसंद हो। बहुत सारे शेप के लिंक मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो इस तरह से अभी आप देख लीजिए, यहाँ पर हमने जो आई शेप की Mirror है वो हमने इसे यहाँ पर ऐड किया है, जिससे ये और खूबसूरत बन सके। और ये हमारी बहुत ही प्यारा सा Pen holder कहे, pen stand कहे या हमारे डेकोरेशन का नया अंदाज़ कहे, ये बनने के लिए तैयार है। ये रेडी हो चुका है, बस दो ही Mirror बाकी हैं। तो अब इसे देखिए कितना खूबसूरत लगा है। यहाँ पे देखिए जब हम इसको ब्रश डाल रहे हैं, हमारे पेंसिल स्केल वगैरह जब देख रहे हैं आप, तो कितना खूबसूरत लग रहा है, कितना बेहतरीन लग रहा है। इस तरह का आप भी बनवा सकते हैं, आपको भी बहुत इजीली बन जाएगा। वीडियो को आप बार-बार ज़रूर देखिएगा, जिससे आपको और समझ आएगा कि कैसे करना है, और आप अपने तरीके से ट्राई ज़रूर करिएगा। तो ये खूबसूरत Pen holder हमारा आइडिया कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और Clay के लिए मैं आपको बोल रहा था, तो आपको Clay जो है, कच्ची Clay हर जगह अवेलेबल नहीं है, हर तरह की ज़मीनें अलग रहती है। मैं सबको समझाने की ये ज़रूर कोशिश करता हूँ जिससे आपको क्लियरली समझ में आ जाए। लेकिन चॉक पाउडर हर जगह मौजूद है, और ये जो Clay है ये तो अमेज़न से मिल भी जाती है। आप इसे मंगवाएं, इससे काम करें, फेविकॉल इसमें मिक्स करें और बहुत आसानी से काम हो जाएगा और बहुत बेहतरीन काम होता है इससे। तो अब चॉक पाउडर में क्या मिक्स करना है वो मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। इसका डिटेल का वीडियो बहुत अच्छे से मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, वो एक नेक्स्ट वीडियो बनेगा और उसका टॉपिक ही पूरा मैं उस पर रखूँगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ, आप इसमें क्या करिए, थोड़ा पेपर मिक्स कर दीजिए, छोटे-छोटे कट कट के कर दीजिए, छोटे-छोटे काट कर भिगो कर आप थोड़े से, अगर इतना चॉक पाउडर डाल रहे हैं तो इतने से पेपर मिक्स कर दीजिए। फेविकॉल थोड़ा सा पानी वाला वो डालिए, मिक्स करें और काम शुरू कर दें आप, बस हो जाएगा और बेहतरीन हो जाएगा। क्या रिजल्ट आ रहा है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्या कमियां रह रही हैं, क्या हो रहा है, हम आपसे जानना चाहेंगे। क्योंकि हो सकता है कि कहाँ पे चॉक चॉक पाउडर जो है उसमें कोई फ़र्क आता हो, तो हमें भी समझने जानने को मिलेगा। और हाँ, बहुत ही जल्द वर्कशॉप हम अटेंड करवाने वाले हैं आपको, तीन दिन या पाँच दिन का कुछ हम प्लान करने वाले हैं। तो आप भी अपडेट रहिए हमारे इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब पर। तो इस हमें फॉलो ज़रूर करिए। Majikhan Mud Art, Artist Manjhi Khan, सभी आइडिया की लिंक हमारी मौजूद है, वहाँ पे जल्दी से फॉलो करिए, लाइक करिए और बेल आइकन को दबा के रखिए। वर्कशॉप आने वाला है, पहला वर्कशॉप जो होगा बहुत इजी प्राइस पर हम उसे लॉन्च करेंगे, जिससे हमारे जो सब्सक्राइबर, हमारे फॉलोअर हैं, वो जल्दी से और कम प्राइस में मास्टर Artist बन सके। उसके लिए तो पहला मौका गवाइएगा मत, अपडेट चेक करते रहेगा। मिलेंगे अगले वीडियो में। इस वीडियो के बारे में ज़रूर बताइएगा, शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करना मत भूलिएगा। नए हैं तो subscribe भी कर दीजिए। Thank you so much.